नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है आज मोटर भीम हिंदी में क्या आप जानते हैं कि NS160 और पलसर NS200 में BS6 अपडेट के बाद पावर बढ़ाई गई है और पलसर RS200 में ABS भी अपग्रेड किया गया है शुरू करने से पहले बढ़ाई भीम हिंदी को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूले बजाज पलसर अब 125 से लेके 220 तक बहुत सारे मॉडल्स और वेरेंट से मिलती है आज के वीडियो में इन सब वेरेंट की थोड़ी जानकारी और डिफरेंसिस देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली और छोटी पलसर है बजाज पलसर 125 ये सिर्फ नियॉन मॉडल में आती है और इसमें आते हैं तीन कलर आप्शन क्योंकि ये 125cc motorcycle है इसमें ABS नहीं आता लेकिन आपको CBS मिलता है जो है combi braking system और वो standard मिलता है इसमें आपको दो वेरेंट्स मिलता है एक जिसमें front disc brake आता है और दूसरा वेरेंट सिफ ड्रम brakes वाला है इसमें आपको 125cc का engine आता है जो 12 PS power और 11 Nm का top produce करता है अगली है Pulsar 150 इसमें total 3 variants आते हैं सभी variants में आपको single channel EBS standard मिलता है सबसे पहली variant है Pulsar 150 neon इसमें आपको total 3 color options मिलते हैं और ये एक single disc variant है दूसरी है Pulsar 150 standard ये भी single disc variant है और इसमें आपको थोड़े अलग color options मिलते हैं लेकिन आपको सिफ दो ही colors मिलते हैं जो है red और grey तीसरी है Pulsar 150 twin disc ये variant में आपको twin disc मिलेगी लेकिन single channel ABS ही मिलेगा और इसमें split seat मिलती है लेकिन आपको 2 color options ही मिलते हैं जो है red और blue ये सारी Pulsar 150 में आपको same engine आता है जो है 149cc का BS6 engine और ये 14 PS power और 13.25 Nm का talk produce करता है Pulsar 150 twin disc में आपको 4 tires भी मिलते हैं जो बाकी 125 और 150cc Pulsar से थोड़े मोटे हैं अगली motorcycle है Pulsar 180F इसमें सिफ एक ही variant आता है जो है 180F neon लेकिन इसमें आपको 3 color options मिलते हैं इसका 178cc का engine 17 PS power और 14.5 Nm का talk produce करता है इसमें dual disc आती है लेकिन आपको single channel ABS ही मिलता है अगर आपको semi-faring वाली एक simple motorcycle चाहिए तो 180F सबसे easiest option है अगली semi-faring वाली Pulsar है Pulsar 220F ये बजाज की सबसे iconic Pulsar है और काफी सालों से sale पे भी है इसका 220cc का engine अब 20.4 PS power और 18.55 Nm का talk produce करता है जो पहले से थोड़ा सा ज्यादा है इसमें कोई special variants नहीं आते है लेकिन दो color options आते हैं जो है blue और red dual disc के साथ आती है ये motorcycle लेकिन इसमें भी सिर्फ single channel ABS दिया गया है जो standard है अगली motorcycle है Pulsar NS160 BS6 update के बाद 160cc में सबसे powerful है ये motorcycle इसका 160cc का oil cool engine अब 15.5 नहीं 17.2 PS power produce करता है जो almost 180F जितना है ये motorcycle के कोई special variants नहीं आते है लेकिन आपको 3 color options मेरते है Pulsar NS160 सबसे छोटी Pulsar है जिसमें आपको monoshock भी मिलता है अगली Pulsar है NS200 ये motorcycle बजाज KTM joint venture के बाद लाए गई सबसे पहली motorcycle है NS160 की तरह ये motorcycle का engine भी थोड़ा ज्यादा power produce करता है ये motorcycle NS160 से बड़े disc brake के साथ आती है लेकिन फिर भी इसमें single channel ABS ही मिलता है कोई special videos नहीं आते लेकिन आपको dual tone में 4 color options मिलते हैं अगर हम power output की बात करें तो ये motorcycle NS200 24.5 PS power और 18.5 Nm का talk produce करती है जो पहले से बढ़ चुका है और ये Pulsar RS200 जितना ही है अगर हम Pulsar RS200 की बात करें तो ये top of the line Pulsar है और ये अकेली Pulsar है जो dual channel ABS के साथ भी आती है Pulsar RS200 भी एक lothy Pulsar है जो full fairing के साथ आती है और ये सबसे महेंगी भी है इसका engine same power produce करता है but torque थोड़ा सा ज्यादा है जो है 18.7 Nm का अगर हम सारी Pulsars की styling compare करें तो Pulsar 125 और 150 पूरानी Pulsar की styling के साथ आती है Pulsar 180F और 220F fed motorcycle है, semi fed motorcycle है जो 220F की styling के साथ match करती है NS160 और NH200, NH200 की styling के साथ match करती है जो naked, sporty है और RS200 full fair है Pulsar 125 को छोड़के बागी सारी Pulsars FI के साथ standard मिलती है और ये रही इन सभी की price list तो दोस्तों मैं दिल से माफी चाहता हूँ क्योंकि RS200 का production year Pulsar history के motorbim video में मैंने mention नहीं किया था अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जरू जाके देखिए motorbim English Channel पर है वो और हाँ अगला history video पका TVS अपाचे का ही होगा शुक्रिया दोस्तों ये वीडियो को देखने के लिए अगर आप वीडियो पसंद आये हो तो जरूर लाइक कर देए अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें जिने पलसर लेनी है या और लड़ी पलसर ओन करते हैं मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सेफ रहें और गर पर ही रहें झाल